प्रिशा का चेहरा सफ़ेद हो चुका था, उसने कहा, मैं तो घर पर ही थी, तुम क्रिश से भी पूछ सकते हो, हम दोनों साथ में ही थे। धैर्य ने अपनी गहरी नज़रों से प्रिशा को देखते हुए कहा, उम्मीद करता हूँ तुम सच बोल रही हो। प्रिशा ने हिम्मत करके धैर्य की तरफ़ देखा और कहा, धैर्य, क्या तुम मुझ पर किसी बात को लेकर शक कर रहे हो? धैर्य ने कोई जवाब नहीं दिया और मुड़कर वहाँ से चला गया। धैर्य के वहाँ से जाने के बाद प्रिशा ने गहरी सांस ली और खुद इसे कहा, इस बार तो बच गई, पर मुझे इससे मिलने जाना ही होगा, वरना ये सबके सामने मेरा राज खोल देगा। पर उससे भी पहले मुझे इस आध्या का कोई इंतज़ाम करना होगा, क्योंकि मैं धैर्य से तो इसकी शादी नहीं होने दूँगी। ये कहते हुए प्रिशा आध्या के कमरे की तरफ़ देख रही थी। रावी के कमरे में रावी किसी से फ़ोन पर बात कर रही थी। रावी ने कहा, मैं कुछ नहीं जानती, तुम्हें आना ही होगा। तुम कितने सालों से इंडिया नहीं आई हो और तुम इस समय भी मना कर रही हो। तुम जानती हो ना, धैर्य की शादी है। अगर तुम नहीं आई तो मैं तुमसे नाराज़ हो जाऊँगी। दूसरी तरफ़ के इंसान ने कहा अच्छा ठीक है, मैं आ जाऊँगी, पर सिर्फ़ कुछ दिनों के लिए। आप जानती हैं ना रावी दी कि मुझे उस जगह पर आना पसंद नहीं है। रावी ने गहरी सांस लेकर कहा, तुम्हें अतीत को पीछे छोड़ देना चाहिए। उस इंसान ने कहा, मेरा अतीत उसी जगह से जुड़ा है। अगर मैं वहाँ आ गई तो शायद वो दोबारा मेरा पीछा करने लगे। रावी ने कहा, तुम्हें इस तरह हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। चलो जल्दी से फ़्लाइट पकड़ो और यहाँ आ जाओ। क्या तुम अकेले न्यूयॉर्क में रहते हुए बोर नहीं हो गई? उस इंसान ने कहा हाँ ठीक है, मैं आ जाऊँगी। रावी ने कहा, ये हुई ना बात। चलो अब मैं फ़ोन रखती हूँ, कल संगीत है, मुझे उसकी तैयारियाँ भी करनी है। ये कहकर रावी ने कॉल कट कर दिया। रावी ने जैसे ही कॉल कट किया, विहान ने पीछे से उसे गले लगाते हुए कहा, क्या वो मान गई? रावी ने कहा, मान तो गई है, पर उसका यहाँ आने का मन नहीं है। विहान ने कहा तो तुम उसे फोर्स क्यों कर रही हो? रावी ने एक गहरी सांस लेकर कहा, क्योंकि मैं चाहती हूँ वो सच्चाई से भागे नहीं, उसका सामना करे। मैं जानती हूँ कुछ गलतफहमी हुई थी, पर इसका मतलब ये तो नहीं कि वो सब कुछ छोड़ देगी। वो सब हमारे कारण हुआ था और उसे ठीक भी हमें ही करना होगा। विहान ने कहा, तुम सही कह रही हो। ये कहते हुए विहान रावी के कंधों पर किस कर रहा था। रावी ने विहान के हाथ पर हाथ मारते हुए कहा, तुम क्या कर रहे हो? विहान ने धीरे से रावी से कहा, अपनी वाइफ से प्यार, तुम इस समय बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल दिख रही हो। ये कहते हुए विहान आईने की तरफ़ देख रहा था, जिसमें रावी का चेहरा दिखाई दे रहा था। रावी के चेहरे पर हल्दी लगी थी और उसने भी फ्लावर वाली ज्वेलरी पहनी थी। उसके लंबे बाल खुले हुए थे और उसने एक लाइट येलो कलर की साड़ी पहनी थी। रावी ने कहा, तुम मुझे ऐसे ही क्यों देख रहे हो? विहान ने कहा, मेरी मर्ज़ी, जो सामने आईने में दिख रही है, वो मेरी वाइफ है। मैं जब चाहे और जितनी देर तक चाहे उसे देख सकता हूँ। तुम होती कौन हो मुझे रोकने वाली? रावी ने घूर कर विहान की तरफ़ देखा और कहा, विहान, तुम कब बड़े होंगे? विहान ने कहा, हमारा बेटा नौ साल का हो चुका है, तुम्हें क्या लगता है, मुझे और कितना बड़ा होना चाहिए? रावी ने विहान के सिर पर हाथ मारते हुए कहा, तुम्हें दिमाग से बड़े होने की ज़रूरत है। ये कहते हुए रावी हंसने लगी और वहाँ से चली गई। विहान ने अपने सिर पर हाथ मारते हुए कहा, क्या करूँ अगर मैं ज़्यादा समझदार हो गया तो तुम्हारी बेवकूफ़ी मुझसे झेली नहीं जाएगी। विहान ने यह कहा ही था कि उसे अपने फ़ोन पर किसी का कॉल आने लगा। विहान ने फ़ोन की तरफ़ देखा और उसका मुस्कुराता हुआ चेहरा अचानक से गंभीर हो गया। विहान ने कॉल रिसीव करके कहा, तुम्हें मुझसे क्या काम है? दूसरी तरफ़ से आवाज़ आई, क्या तुम अपने भाई से इस तरह बात करने वाले हो? विहान ने कहा, तुमने काम ही ऐसा किया है। तुम ही बताओ मुझे तुमसे किस तरह से बात करनी चाहिए ऋषि। तुम इतने सालों से गायब हो और तुमने आज तक किसी को पता नहीं चलने दिया कि तुम कहाँ हो। हालाँकि तुम देश के प्रेसिडेंट बन चुके हो, पर फिर भी तुम अपना चेहरा ज़्यादा रिवील नहीं करते हो। इसीलिए ज़्यादातर लोग नहीं जानते हैं कि तुम कौन हो या फिर तुम क्या कर रहे हो। ऋषि ने गहरी सांस लेकर कहा, ये ज़रूरी था। विहान ने कहा तो तुम मुझे बता क्यों नहीं देते कि ये करने की क्या ज़रूरत थी? ऋषि ने कहा, एक दिन मैं तुम्हें ज़रूर बताऊँगा, पर इस समय मैंने तुमसे ये पूछने के लिए फ़ोन किया था कि वहाँ सब कैसा चल रहा है। विहान ने कड़वाहट से मुस्कुराते हुए कहा, तुम्हें इस बात की चिंता नहीं होनी चाहिए। वैसे भी तुम नौ साल पहले यहाँ से जा चुके हो और अब ये पूछने का तुम्हारे पास कोई हक नहीं है। वैसे अगर तुम पूछ ही रहे हो तो मैं तुम्हें बता देता हूँ, धैर्य की शादी हो रही है, दो दिन बाद उसकी शादी है। ऋषि ने कुछ नहीं कहा और चुपचाप फ़ोन कट कर दिया। अगले दिन संगीत फ़ंक्शन था, जिसमें काफ़ी सारे सेलिब्रिटीज़ को बुलाया गया था। सभी जानते थे कि राजवंश परिवार के फ़ंक्शन कितने शानदार होते हैं, इसीलिए कई सारे मीडिया रिपोर्टर हवेली के बाहर घूम रहे थे, पर किसी को भी अंदर आकर वीडियो या फिर फ़ोटोज़ लेने की इजाज़त नहीं थी, क्योंकि धैर्य नहीं चाहता था कि शादी को पब्लिक में ज़्यादा दिखाया जाए। अंदर सभी लोगों ने काफ़ी डांस किया। आध्या और धैर्य का भी एक परफॉर्मेंस था, जिसमें वो दोनों काफ़ी ज़्यादा अजीब दिख रहे थे, क्योंकि उन दोनों में से किसी के भी चेहरे पर कोई एक्सप्रेशन नहीं थे। एक नकली सी मुस्कुराहट के साथ डांस करते हुए वो लोग सिर्फ़ एक परफेक्ट कपल लग रहे थे। उन दोनों को देखकर ऐसा नहीं लग रहा था जैसे वो प्यार में हो। ये देखकर रावी और वीरा दोनों की आँखें छोटी हो गई, लेकिन उन दोनों में से किसी ने कुछ नहीं कहा था। अरण्य और मुक्ति भी वहीं मौजूद थे और बैठकर फ़ंक्शन देख रहे थे। अरण्य मुक्ति के साथ ही रहता था, क्योंकि मुक्ति को हमेशा किसी ऐसे इंसान की ज़रूरत होती थी जो उसकी मदद कर सके, क्योंकि वो एक हैंडीकैप थी। अगले दिन शाम के समय शादी की तैयारियाँ जोरों शोरों से चल रही थी। हवेली को बहुत सुंदर तरीके से सजाया गया था। गार्डन में मंडप लगा था और सभी लोग काफ़ी खूबसूरत तरीके से तैयार होकर वहाँ बैठे हुए थे। पंडित जी हवन कुंड में अग्नि में आहुति देते हुए मंत्रों का उच्चारण कर रहे थे। सभी लोगों को दुल्हा और दुल्हन का इंतज़ार था। दुल्हा थोड़ी देर में मंडप में आ गया था और वहाँ बैठकर पूजा कर रहा था। वहीं अब सबको दुल्हन का इंतज़ार था, पर अभी तक वो वहाँ नहीं पहुँची थी। रावी भी बार बार दरवाजे की तरफ़ देखते हुए किसी का इंतज़ार कर रही थी। तभी रावी की नज़र एक इंसान पर गई और उसकी आँखें चमक उठी। वो जल्दी से आगे बढ़ी और उसने उस इंसान से हाथ मिलाते हुए कहा, मैंने उम्मीद नहीं की थी कि तुम सच में शादी में शामिल होने आओगे। उस इंसान ने बिना किसी भाव के कहा, जब तुम दस बार इस बारे में बताओगी तो मुझे आना ही होगा ना। रावी ने मुँह बनाते हुए कहा, हर्ष, तुम्हें इतना ज़्यादा एटीट्यूड दिखाने की ज़रूरत नहीं है। हर्ष ने बिना किसी भाव के रावी की तरफ़ देखा और फिर आगे जाते हुए कहा, मुझे तुमसे बात करने में कोई इंटरेस्ट नहीं है। मैं यहाँ सिर्फ़ इसीलिए आया हूँ क्योंकि मुझे इन्विटेशन मिला था। रावी ने चिढ़ते हुए कहा हाँ तो वो इन्विटेशन मैंने ही भेजा था। एरिक हर्ष के पीछे ही चल रहा था और उसे देख रहा था। बीते सालों में हर्ष काफ़ी बदल गया था। वो बहुत शांत रहने लगा था और उसने बुरे काम करना भी छोड़ दिए थे। राजवंश परिवार से जो उसकी दुश्मनी थी, वो उसकी तह तक जा चुका था और उसे पता चला था कि असल में उसका परिवार ही गलत था। हालाँकि फिर भी उसे नहीं लगता था कि उनकी गलतियों के लिए उन्हें मौत की सजा मिलनी चाहिए थी, पर वो पास्ट को नहीं बदल सकता था। इसीलिए हर्ष ने अपने फ्यूचर के बारे में सोचना शुरू कर दिया था, पर तब तक प्रतिज्ञा उसे काफ़ी दूर जा चुकी थी और आज तक उसे नहीं मिली थी। एरिक ने गहरी सांस लेकर आगे की तरफ़ देखकर कहा, आप ही एक ऐसी इंसान है जो मिस्टर हर्ष से ऐसे बात कर सकती हैं। रावी ने वहाँ से जाते हुए कहा, मैं सबसे ऐसे ही बात करती हूँ। ये कहते हुए रावी वहाँ से चली गई। शादी की रस्में अभी भी चल रही थी, पर आध्या अभी तक मंडप में नहीं आई थी। धैर्या ने अहाना की तरफ़ देखकर कहा, अहाना, आध्या कहाँ है? वो अभी तक आई क्यों नहीं है?
अहाना ने परेशान होकर कहा, मैंने उसे पहले ही कहा था कि वो घर पर ही रुके, मैं मेकअप करने वाली को बुला दूँगी, पर वो मुझसे जिद करके एक पार्लर में चली गई थी। उसका कहना था कि वो हमेशा वहीं जाती है, इसीलिए वो अपना मेकअप वहीं से करवा कर आएगी, पर अभी तक वो लौटी ही नहीं है, ना ही उसके ड्राइवर का फ़ोन लग रहा है। मुझे आद्या की बहुत ज़्यादा चिंता हो रही है। धैर्य ने कहा, दी आप चिंता मत कीजिए, हम किसी को भेज देते हैं, वो देखकर आ जाएगा। हो सकता है आध्या की गाड़ी खराब हो गई हो या फिर कोई और परेशानी हुई हो। ये कहकर धैर्य ने वायु से बात की और वायु ने अपने कुछ लोगों को आध्या को ढूँढने भेज दिया। धैर्य ये सब मंडप में बैठे हुए देख रहा था। धैर्य ने जल्दी से अपने असिस्टेंट राजीव को अपने पास बुलाया और उसे कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए। थोड़ी देर बाद राजीव ने धैर्य को कुछ बातें बताई, जिन्हें सुनकर धैर्य के हाथों की मुट्ठी गुस्से में बंध गई और उसकी आँखें भी लाल हो गई, लेकिन उसका चेहरा अभी भी शांत था, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। राजीव को थोड़ा डर लग रहा था, उसने कहा, सर, हो सकता है मैम को कोई ज़रूरी काम हो। धैर्य ने कहा, तुम्हें इस बारे में बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये कहकर धैर्य वहीं बैठा रहा। धैर्य ने खुद से कहा, देखते हैं आध्या तुम्हारे लिए हमारी शादी इंपॉर्टेंट है या फिर वो इंसान। ये सोचते हुए धैर्य के चेहरे पर काफ़ी खतरनाक भाव थे। वहीं रावी भी बाकी लोगों से बात करने में बिजी थी और वीरा भी कुछ लोगों से कंपनी के मैटर पर डिस्कशन कर रही थी, क्योंकि वहाँ कंपनी के कुछ हायर ऑफिशियल्स भी मौजूद थे। रावी ने अपने फ़ोन की तरफ़ देखा, उसे किसी का मैसेज आया था। मैसेज देखते ही रावी खुश हो गई और जल्दी से वापस दरवाजे के पास चली गई। तभी उसने देखा कि एक लड़की अंदर आ रही है। उस लड़की ने ब्लैक कलर का अनारकली सूट पहना था। उसके एक हाथ में सिल्वर कलर की चूड़ियाँ थी और कानों में बड़े बड़े सिल्वर कलर के झुमके थे। उसके होठों पर पिंक लिपस्टिक थी और लंबे घुंघराले बाल थे। वो लड़की सच में बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिख रही थी। उस लड़की के अंदर आते ही कई सारे लोगों की नज़रें उस पर चली गई। रावी ने जल्दी से आगे बढ़कर उस लड़की का हाथ पकड़ा और कहा, तुम सच में यहाँ आ गई? वो लड़की मुस्कुराई, उसने कहा, कैसे नहीं आती दी, आपने बुलाया था, इसीलिए आना तो ज़रूरी था ना। रावी ने पीछे की तरफ़ देखते हुए कहा, क्या तुम उसे अपने साथ नहीं लाई हो? ये सुनकर उस लड़की का चेहरा सख्त हो गया। उसने कहा, नहीं दी, आप जानती है ना मैं उसे दुनिया के सामने लाना पसंद नहीं करती हूँ। और कौन है ये लड़की जिससे रावी बात कर रही है? रावी ने कहा, पर एक दिन तो तुम्हें उसे इस दुनिया के सामने लाना ही होगा, तुम कब तक उसे छुपा कर रखोगी? ये सुनकर उस लड़की ने बात बदलते हुए कहा, वैसे रावी दी, क्या शादी हो गई है? रावी ने कहा, नहीं बस चल रही है, सब रुके हुए हैं क्योंकि आध्या अभी तक पार्लर से आई नहीं है। ये सुनकर उस लड़की ने कुछ नहीं कहा और रावी के साथ आगे जाने लगी। तभी उस लड़की को महसूस हुआ कि कोई उसे देख रहा है। उस लड़की ने आसपास देखा, वहाँ काफ़ी सारे लोग मौजूद थे, पर उनमें से कोई भी ऐसा नहीं था जो उसे देख रहा हो। रावी ने कहा, तुम कहाँ खो गई? उस लड़की ने कहा, कहीं नहीं, चलिए चलते हैं। ये कहकर वो वापस रावी के साथ चलने लगी। काफ़ी देर तक भी जब आध्या मंडप में नहीं आई तो वहाँ मौजूद लोग इस बारे में बातें करने लगे। सिद्धार्थ और अहाना काफ़ी परेशान दिख रहे थे। वहीं बाकी सब लोग ये पता करने की कोशिश कर रहे थे कि आखिर आध्या कहाँ गई। वायु ने कहा, मेरे गार्ड्स बता रहे हैं कि आध्या उस पार्लर से कब की निकल चुकी है और उसके बाद वो कहाँ गई, किसी को नहीं पता। अहाना ने कहा, सिद्धार्थ प्लीज़ पता करो आखिर मेरी बेटी कहाँ गई है, मुझे उसकी बहुत चिंता हो रही है। ये कहते हुए अहाना जल्दी से रावी और वीरा के पास गई। फिर उसने रावी और वीरा से कहा, रावी, वीरा, तुम दोनों पता करो आखिर आध्या कहाँ गई है।
ये कहते हुए अहाना की आँखों में लगभग आँसू आ चुके थे। रावी ने अहाना के कंधे पर हाथ रखते हुए कहा, मासी, आप चिंता मत कीजिए, हम पता कर रहे हैं, काफ़ी सारे लोग उसे ढूँढने गए हैं, वो जल्दी ही मिल जाएगी। जो मेहमान वहाँ आए थे, उन सभी को वहाँ से भेज दिया गया था और सभी लोग आध्या को ढूंढ रहे थे। इधर दूसरी तरफ़ बाहर हर्ष तेज़ी से अपनी कार ड्राइव करते हुए एक कार का पीछा कर रहा था। हर्ष ने उस कार के आगे अपनी कार खड़ी की और उस कार को घूरने लगा। अचानक अपने सामने एक कार के आ जाने से कार में बैठी लड़की ने भी कार के ब्रेक दबा दिए और हैरान होकर सामने खड़ी कार को देखने लगी। उस लड़की ने गुस्से से कार के बाहर आते हुए कहा, क्या तुम्हें दिखाई नहीं देता है? अभी हमारा एक्सीडेंट हो सकता था। ये कहते हुए वो लड़की सामने खड़ी कार की तरफ़ बढ़ने लगी। तभी उस कार का दरवाज़ा खुला और ब्लैक कलर के जूतों की जोड़ी बाहर आई। उस लड़की ने सामने खड़े इंसान को देखा और अचानक ही उसके कदम लड़खड़ा गए। वो लड़की अपने सफ़ेद चेहरे के साथ उस इंसान को देख रही थी, जिसे उसने कई सालों से नहीं देखा था। उस इंसान ने अपनी पैंट के दोनों पॉकेट में हाथ डाले और उस लड़की को घूरते हुए कहा तो आखिर मैंने तुम्हें ढूंढ ही लिया। तुम इतने समय से कहाँ थी प्रतिज्ञा? हाँ वो लड़की और कोई नहीं, प्रतिज्ञा ही थी। प्रतिज्ञा को विश्वास नहीं हो रहा था कि इतने समय बाद वो सच में हर्ष से मिल रही थी। जिस बात की उसने कभी उम्मीद नहीं की थी, वो सच में आज उसके साथ हो रही थी। उसका अतीत आज फिर उसके सामने खड़ा था। प्रतिज्ञा को समझ नहीं हर्ष प्रतिज्ञा के सामने आकर खड़ा हुआ और ऊपर से नीचे तक उसे देखने लगा। प्रतिज्ञा काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत दिख रही थी। बीते सालों में प्रतिज्ञा और ज़्यादा मेच्योर दिखने लगी थी। पहले जो उसके चेहरे पर मासूमियत होती थी, अब वो थोड़ी बदल चुकी थी और उसकी आँखें भी पहले से काफ़ी गहरी हो गई थी। हर्ष जैसे प्रतिज्ञा में कहीं खो ही गया था, तभी वहाँ जोरों से बारिश शुरू हो गई, जिससे प्रतिज्ञा होश में आई और अपनी लाल आँखों से हर्ष को देखने लगी। फिर प्रतिज्ञा मुड़ी और वापस अपनी कार के पास जाने लगी, लेकिन इससे पहले कि प्रतिज्ञा कार का दरवाज़ा खोल पाती, हर्ष ने प्रतिज्ञा की बाजू पकड़ी और उसे अपनी तरफ़ खींचते हुए कहा, मैंने कहा, तुम इतने समय तक कहाँ थी? प्रतिज्ञा ने भी थोड़ी गुस्से भरी आवाज़ में कहा, और ये मैं आपको क्यों बताऊँ? आप मुझे तलाक दे चुके हैं, आपका मुझ पर कोई हक नहीं है, तो आप ये क्यों जानना चाहते हैं कि मैं कहाँ थी और क्या कर रही थी? हर्ष ने प्रतिज्ञा के चेहरे की तरफ़ देखते हुए कहा, हक है और हमेशा रहेगा। एक कागज़ के टुकड़े पर साइन कर देने से वो खत्म नहीं हो जाएगा, जो हक तुमने मुझे दिया था। प्रतिज्ञा ने कहा हाँ मैंने ही आपको वो हक दिए थे, पर आप वो इंसान थे जिन्होंने खुद उन सारे हक को छोड़ दिया था, जिन्होंने हमारे रिश्ते को बर्बाद कर दिया था, और अब आपको इस तरह का कोई हक नहीं है कि आप मेरे करीब आ सकें। ये कहते हुए प्रतिज्ञा ने हर्ष को धक्का दे दिया। हर्ष खुद को संभाल नहीं पाया और ज़मीन पर गिर गया। हर्ष ने घूर कर प्रतिज्ञा को देखते हुए कहा, तुम्हें क्या लगता है, तुम्हारे इस तरह बिहेव करने से सब कुछ खत्म हो जाएगा? नहीं, मेरे सामने आकर तुमने सबसे बड़ी गलती कर दी है और अब मैं तुम्हें बताऊँगा कि तुमने मुझसे दूर जाकर कितनी बड़ी गलती की थी। प्रतिज्ञा ने उस इंसान की तरफ़ देखा जो अपनी गलती मानने की बजाय ये कह रहा था कि वो उससे दूर हो गई थी। प्रतिज्ञा को समझ नहीं आ रहा था कि हर्ष का दिमाग किस तरह से चल रहा था। हर्ष वो इंसान था जिसने उससे कहा था कि वो उससे दूर चली जाए और जब वो चली गई तो उसने कभी उसे ढूँढने की कोशिश नहीं की और अब अचानक से उसे देखने के बाद उसका प्यार जाग उठा। प्रतिज्ञा को अब हर्ष में कोई इंटरेस्ट नहीं था, वो सिर्फ़ अपनी ज़िंदगी शांति से जीना चाहती थी।
प्रतिज्ञा ने अपनी कार में बैठते हुए कहा, हर्ष, बेहतर होगा कि आप मुझसे दूर रहें, क्योंकि मैं आपको बहुत पीछे छोड़ चुकी हूँ और अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ गई हूँ। अच्छा यही होगा कि आप भी सब भूल कर आगे बढ़ जाएँ, क्योंकि वो सब काफ़ी सालों पहले ख़त्म हो चुका है और हमारे बीच अब ऐसी कोई कड़ी नहीं है जो हमें जोड़ सके। ये कहते हुए प्रतिज्ञा तेज़ी से अपनी कार बढ़ाकर वहाँ से चली गई। हर्ष अभी भी ज़मीन पर बैठा प्रतिज्ञा की कार को वहाँ से जाते हुए देख रहा था। हर्ष के चेहरे पर काफ़ी उदासी भरे भाव थे और उसके हाथ गुस्से से मुट्ठी में बंधे हुए थे। हर्ष ने कहा, मैं जानता हूँ मैंने बहुत बड़ी गलती की थी, लेकिन मैं उसे सुधार कर रहूँगा। हालाँकि मुझे माफ़ी मांगनी नहीं आती है, ना ही मुझे प्यार जताना आता है, ना ही मुझे ये समझ आता है कि मेरी गलतियाँ कहाँ थी, पर फिर भी मैं तुम्हें वापस अपना बनाकर ही रहूँगा। ये तुमसे मेरा वादा है प्रतिज्ञा। ये कहते हुए हर्ष के होठों पर एक हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। इतने सालों बाद प्रतिज्ञा को देखकर उसे अपने दिल में एक सुकून सा महसूस हो रहा था। इधर प्रतिज्ञा कार में बैठी तेज़ी से कार ड्राइव कर रही थी। उसकी आँखों में आँसू थे और वो उस समय के बारे में सोच रही थी जब हर्ष ने उससे ज़बरदस्ती डिवोर्स पेपर साइन करवाए थे। प्रतिज्ञा ने सामने देखते हुए कहा, हाँ हर्ष, हमारे बीच भले ही कोई कड़ी नहीं है, पर एक ऐसा इंसान ज़रूर है जो हमें एक दूसरे से जोड़ता है, लेकिन आप कभी उससे नहीं मिल पाएँगे। मैं कभी आपको ये पता चलने नहीं दूँगी कि इतना कहकर प्रतिज्ञा चुप हो गई और कार में लगी एक तस्वीर को देखने लगी, जिसमें उसने एक छोटे से बच्चे को अपनी गोद में लिया हुआ था। राजवंश हवेली रात के दो बज रहे थे, पर अभी तक किसी को पता नहीं चला था कि आध्या कहाँ गई है। सभी लोग अभी भी आध्या को ढूँढने में लगे थे। वहीं धैर्य बार काउंटर के पास बैठा शराब पी रहा था। धैर्य की इस हरकत को देखकर सबको बहुत अजीब लग रहा था। अहाना से जब रहा नहीं गया तो वो जल्दी से धैर्य के पास गई और उसने धैर्य का हाथ पकड़कर उसे अपनी तरफ़ खींचते हुए कहा, मेरी बेटी इतने समय से गायब है और तुम यहाँ बैठकर शराब पी रहे हो। आज तुम्हारी उससे शादी होने वाली थी। क्या तुम्हें आध्या की बिल्कुल चिंता नहीं है? धैर्य ने बिना किसी भाव के अहाना की तरफ़ देखा और कहा, मासी आप शांत हो जाइए। अहाना ने कहा, मैं कैसे शांत हो जाऊँ? तुम्हें उसे ढूँढने जाना चाहिए, वो तुम्हारी होने वाली पत्नी है। ये सुनकर धैर्य के होठों पर एक अजीब सी मुस्कुराहट आ गई। उसने कहा, क्या ये सच है? पर मुझे तो ऐसा कभी नहीं लगा। ये सुनकर अहाना हैरान हो गई। उसने कहा, तुम कहना क्या चाहते हो? धैर्य ने सबकी तरफ़ देखा। सभी लोग अब तक वहाँ आ चुके थे और धैर्य की तरफ़ ही सवाल भरी नज़रों से देख रहे थे। धैर्य ने एक गहरी सांस लेकर कहा, आध्या का पहले से किसी के साथ अफेयर चल रहा है। ये सुनकर अहाना को विश्वास नहीं हुआ। उसने कहा, तुम झूठ कह रहे हो। धैर्य ने फ़ोन में कुछ वीडियो अहाना को दिखाते हुए कहा, आपको विश्वास नहीं है तो आप ये वीडियो देख सकती हैं। ये वीडियो हमारी सगाई की रात का है, जब हम थोड़ी देर से आए थे। उस रात को मैं आध्या को लेने एक होटल में गया था, जहाँ वो अपने बॉयफ्रेंड के साथ थी। अहाना ने उस वीडियो को देखा। वो सच में ज़्यादा अच्छा वीडियो नहीं था, इसीलिए अहाना ने जल्दी ही फ़ोन बंद कर दिया। धैर्य ने दोबारा अहाना के हाथों से फ़ोन लिया और दूसरा वीडियो चालू कर दिया, जिसमें आध्या और मोक्ष एक कैफ़े में बैठे हुए थे और मोक्ष ने आध्या के हाथ पर हाथ रखा था। वो दोनों काफ़ी करीब बैठे थे और आपस में बातें कर रहे थे। तीसरा वीडियो आज का ही था, जिसमें आध्या अपने शादी के लहंगे में हॉस्पिटल रूम में खड़ी थी और उसने अपने दोनों हाथों में मोक्ष का एक हाथ पकड़ा हुआ था। अहाना को विश्वास नहीं हो रहा था कि धैर्य जो कह रहा था वो सच था। धैर्य ने कहा, मासी आप ही बताइए मुझे क्या करना चाहिए? क्या मैं वहाँ जाकर उसे उस लड़के से दूर कर दूँ जिसे वो प्यार करती है? अहाना ने कहा, लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है? वो तो तुमसे बहुत प्यार करती है। धैर्य ने कहा, अगर ये सच है तो वो कहाँ है? आज हमारी शादी थी, क्या वो यहाँ मौजूद है? नहीं मासी, वो मुझसे प्यार नहीं करती है।
ये कहकर धैर्य ने अपने फ़ोन को ज़ोर से ज़मीन पर पटका, जिससे सब दो कदम पीछे हट गए। रावी और वीरा शांति से वहाँ खड़ी थी। वो दोनों जानती थी कि धैर्य इस समय काफ़ी गुस्से में होगा। हालाँकि वो दोनों आगे जाना चाहती थी, लेकिन उन्होंने इस मामले में ना पड़ना ही बेहतर समझा। ये मामला धैर्य और आध्या के बीच का था, और अगर वो दोनों इसमें इंटरफेयर करती तो इससे धैर्य सिर्फ़ नाराज़ होता। घर से निकलने के बाद धैर्य अपनी कार को तेज़ी से ड्राइव करते हुए एक सुनसान रोड पर जा रहा था। तभी धैर्य की नज़र रोड के साइड में चल रहे एक इंसान पर गई और उसकी आँखें छोटी हो गई। बाहर अभी भी काफ़ी तेज़ बारिश हो रही थी और वो इंसान उस बारिश में चले जा रहा था। धैर्य ने अपनी कार रोकी और कार से बाहर आकर जल्दी से उस इंसान के पास गया। धैर्य ने उस इंसान को उसकी बाजू से पकड़कर अपनी तरफ़ खींचा और कहा, तुम यहाँ क्या कर रही हो? तुम्हें तो अपने आशिक के साथ होना चाहिए। आध्या ने धैर्य की तरफ़ देखा। उसकी आँखें अभी भी लाल थी। आध्या ने कहा, मुझे किसके साथ होना चाहिए, मोक्ष के साथ? पर उसे तो तुमने जान से मार दिया। धैर्य ने आँखें छोटी करके आध्या को देखा और कहा, तुम कहना क्या चाहती हो? आध्या ने चिल्लाते हुए कहा, यही कि मोक्ष अब इस दुनिया में नहीं है। तुमने उसे इतना ज़्यादा जख्मी किया कि वो ज़िंदा नहीं रह पाया। आखिर तुम ऐसा कैसे कर सकते हो? धैर्य, मुझे तुम जैसे इंसान से कोई रिश्ता नहीं रखना है जो एक खूनी हो। ये कहकर आध्या आध्या मोक्ष की मौत से काफ़ी दुखी थी और वो बार बार उसका इल्ज़ाम धैर्य पर ही लगा रही थी। वहीं धैर्य मोक्ष की मौत की खबर से पूरी तरह अनजान था। धैर्य ने चौंकते हुए आध्या से कहा, तुम ये कैसी बात कर रही हो? और भला मैं मोक्ष को क्यों मारूँगा? आध्या ने धैर्य की तरफ़ नफरत भरी निगाह से देखा और कहा, क्योंकि तुम मोक्ष से नफरत करते थे और तुम कभी भी मेरे और उसके संबंध से खुश नहीं थे, इसीलिए तुमने इतनी बेरहमी से उसकी जान ले ली। धैर्य आध्या की तरफ़ घूरते हुए देख रहा था, लेकिन वो बीच सड़क पर किसी भी तरह का कोई भी मैटर बनाना नहीं चाहता था। इसीलिए उसने आध्या से कहा, आध्या, मुझे लगता है हमें घर में चलकर इस बारे में बात करनी चाहिए। बीच सड़क पर इस तरह की बातचीत करना मुझे अच्छा नहीं लगता है और घर में भी सभी परेशान हैं और तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं। इतना कहकर धैर्य आध्या के हाथ को पकड़ने लगा, लेकिन आध्या ने ज़ोर से अपना हाथ धैर्य के हाथ से झटक दिया और कहा, तुम मुझे यहीं पर छोड़ दो और मेरी चिंता करने की तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं है। मैं अपने आप को और अपनी ज़िंदगी को खुद संभालना जानती हूँ। आध्या की इस तरह की बातें सुनकर धैर्य का पारा चढ़ने लगा। उसने आध्या से कहा, तुम ये मत भूलो कि आज मेरी और तुम्हारी शादी होने वाली है और तुम मेरी मंगेतर हो। तुम्हें मेरे डिसीज़न और मेरी बात को मानना ही होगा। चुपचाप यहाँ से चलो, नहीं तो मुझे तुमसे ज़बरदस्ती भी करनी पड़ सकती है। आध्या का चेहरा गुस्से से लाल हो गया था और रोते हुए उसकी आँखें भी सुर्ख लाल हो चुकी थी। वो काफ़ी समय से रो रही थी, जिसके कारण उसकी आँखों में सूजन भी थी। आध्या ने धैर्य से कहा, तुम ज़बरदस्ती करने के सिवा कर भी क्या सकते हो? तुम लोगों को सिर्फ़ हक जताने का एक ही तरीका आता है। अपनी बात मनवाने के लिए तुम मर्द किसी भी हद तक जा सकते हो और किसी भी औरत से ज़बरदस्ती अपनी बात मनवाने की कोशिश करते हो। इतना कहने के बाद आध्या चुपचाप गाड़ी में बैठ गई। धैर्य आध्या की बातों से और उसके द्वारा दिए गए टैग से खुश नहीं था, लेकिन फिर भी उसने आध्या पर गुस्सा नहीं किया और चुपचाप गाड़ी में बैठकर गाड़ी चलाने लगा। कुछ देर तक धैर्य शांत रहा और वो आध्या से कोई भी बातचीत नहीं कर रहा था। दोनों ही गाड़ी में चुपचाप बैठे थे। तभी धैर्य ने कहा, तुम ऐसा सोच भी कैसे सकती हो कि मैं उसे जान से मार दूँगा?
आध्या की आँखों से आँसू रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। आध्या ने रोते हुए धैर्य से कहा, मैं मैं इसीलिए ऐसा कह सकती हूँ क्योंकि तुम ही थे जो मोक्ष से सबसे ज़्यादा नफरत करते थे। तुम ही थे जिसे मोक्ष से इतनी समस्या थी। तुम ही तुम ही हमेशा चाहते थे कि मैं मोक्ष से दूर रहूँ। और क्या तुम्हें याद नहीं है? तुमने तो ये तक कहा था कि अगर मैंने मोक्ष को नहीं छोड़ा तो तुम उसे मुझसे दूर कर दोगे और उसे इस दुनिया से गायब कर दोगे। धैर्य ने गाड़ी के स्टेयरिंग पर हाथ मारते हुए कहा, तुम्हें मैं कितनी बार बताऊँ कि मैंने उसके साथ कुछ भी नहीं किया है और जो तुम कह रही हो वो तो मैं कर ही नहीं सकता। उसके साथ क्या मैं ये तो अपने किसी दुश्मन के साथ भी नहीं कर सकता हूँ। धैर्य आध्या को समझाने की कोशिश कर रहा था कि उसने कुछ भी नहीं किया था, लेकिन आध्या धैर्य की बात को सुनने और समझने के लिए तैयार ही नहीं थी। थोड़ी ही देर में वो दोनों उस जगह पहुँच गए जहाँ पर सभी घर वाले मौजूद थे। हर कोई आध्या की खोज कर रहा था और इस इंतजार में था कि जल्दी से आध्या मिल जाए। तभी जैसे ही दरवाजे के अंदर धैर्य की गाड़ी एंटर हुई, सभी के चेहरे पर खुशी दौड़ गई और सभी लोग चिल्लाते हुए कहने लगे, आध्या आ गई है, धैर्य और आध्या आ गए हैं, आध्या मिल गई है। अब तक मायूसी से भरा हुआ माहौल थोड़ी सी खुशी में बदल गया था, लेकिन जैसे ही आध्या गाड़ी से उतरी और सभी ने आध्या का रोता हुआ चेहरा देखा तो एक बार फिर से सभी के चेहरे पर उदासी छा गई थी। सिर्फ आध्या रो नहीं रही थी, बल्कि धैर्य का चेहरा भी मायूस था। तभी सिद्धार्थ और अहाना दौड़ते हुए आध्या की तरफ बढ़े और सिद्धार्थ ने कहा, मेरी बेटी को क्या हुआ है और तुम रो क्यों रही हो आध्या? आध्या बेहोश होकर गिरने ही वाली थी कि तभी धैर्य ने उसे संभाल लिया और अपनी गोद में उठा लिया। धैर्य आध्या को गोद में लेकर कमरे की तरफ बढ़ रहा था और उसके पीछे दौड़ते सभी लोग चले आ रहे थे। अहाना और सिद्धार्थ के माथे पर शिकन साफ दिखाई दे रही थी और वो समझ नहीं पा रहे थे कि आखिर आध्या को हुआ क्या था। जब आध्या को कमरे में ले जाया गया तो सिद्धार्थ आध्या के पास गया और सिद्धार्थ ने कमरे में मौजूद लोगों से कहा, आप लोग कुछ देर के लिए कमरे से बाहर चले जाएँ, वो एक साथ इतने लोगों को देखेगी तो हो सकता है परेशान हो जाए। धैर्य और परिवार के सभी लोग बाहर आ गए थे और धैर्य से पूछने की कोशिश कर रहे थे कि आध्या को क्या हुआ था। धैर्य ने सभी को जो हुआ था वो बताया और उसने ये भी बताया कि कैसे आध्या धैर्य पर मर्डर का आरोप लगा रही थी, जबकि ऐसा वो कभी भी नहीं कर सकता था। धैर्य इस वक्त परेशान था और वीरा के पास जाकर धैर्य ने कहा, आप तो मेरा यकीन करिए, आध्या जो भी कह रही है वो सही नहीं है, आपको तो सब सच पता है। रावी ने जब धैर्य को काफी परेशान देखा तो उसने धैर्य को अपने गले से लगाया और उसकी पीठ थपथपाते हुए कहा, हमें पता है कि तुम ऐसा कुछ भी नहीं कर सकते हो और आध्या को भी कोई गलतफहमी हुई है, तुम शांत हो जाओ, वो थोड़ी देर में सब समझ जाएगी। सब बाहर खड़े आध्या के होश में आने का इंतजार कर रहे थे कि थोड़ी देर में ही आध्या को होश आ गया था, लेकिन आध्या होश में आने के बाद भी गुस्से में कुछ भी चिल्ला रही थी और जैसे ही उसके सामने धैर्य आया वो धैर्य की ओर देखकर चिल्लाने लगी, तुमने ऐसा क्यों किया है? तुमने मेरे मोक्ष को क्यों मारा है और तुम ऐसा कैसे कर सकते हो? धैर्य कुछ भी बोल नहीं रहा था, वो बस शांति से आध्या की तरफ देख रहा था और आध्या लगातार उस पर आरोप पर आरोप लगाती जा रही थी। ये सब देखकर अहाना की आँखों से आँसू आने लगे और पास में खड़ा सिद्धार्थ आध्या को लगातार समझाने और शांत करने की कोशिश कर रहा था। काफी देर तक आध्या को समझाया गया, लेकिन आध्या समझने को राजी ही नहीं थी। जब उसे धैर्य के निर्दोष होने के कई प्रूफ दिखाए गए तब जाकर आध्या थोड़ी सी शांत हुई थी, लेकिन धैर्य को लेकर उसका गुस्सा अभी भी शांत नहीं हुआ था।
आध्या ने सबके सामने धैर्य से कहा, आज जो भी हुआ है वो सब धैर्य का मोक्ष के प्रति नफरत के कारण हुआ है। मोक्ष मेरा सिर्फ़ दोस्त था और उससे बढ़कर कुछ भी नहीं था और जो कुछ भी मेरे और मोक्ष के बीच हुआ था, जिसे धैर्य ने देखा था, वो किसी की साजिश थी और वो सच नहीं था। मैं और मोक्ष सिर्फ़ एक अच्छे दोस्त थे, लेकिन फिर भी धैर्य लगातार मोक्ष और मुझ पर शक करता था। यहाँ तक कि धैर्य ने मुझे धमकी भी दी थी कि वो मोक्ष को इस दुनिया से गायब कर देगा। धैर्य ने सबके सामने अपनी बात को रखते हुए आध्या से कहा, मैं मोक्ष से नफरत नहीं करता था, लेकिन बस मैं ये चाहता था कि तुम उससे बात ना करो, क्योंकि वो तुम्हारा कोई शुभचिंतक और दोस्त नहीं था, वो तो बस तुम्हारा फ़ायदा उठाना चाहता था और तुम इस बात से अनजान थी। बस वो तुम्हारा फ़ायदा ना उठा सके, इसीलिए मैं तुम्हें उससे दूर रखना चाहता था, लेकिन मैं उसके साथ ऐसा कुछ करूँगा, ये तो मैं सोच भी नहीं सकता हूँ। सब मेहमान वहाँ से जा चुके थे और अब सिर्फ़ घर के कुछ लोग ही बचे थे। इस सबके बीच हर कोई थकने लगा और परेशान भी हो गया था। सभी ने पहले तो धैर्य और आध्या को शांत कराया और रात में झगड़ने से मना किया। बहुत देर होने के बाद दोनों का झगड़ा शांत हो गया था और दोनों ही एक दूसरे से मुँह फुलाए कमरे में एक ही बिस्तर पर बैठे हुए थे। सिद्धार्थ ने अहाना और घर के सभी लोगों से कमरे से बाहर चलने का इशारा किया। बाहर निकलकर सिद्धार्थ ने सभी से कहा, मुझे लगता है हमें इन दोनों को अकेले में कुछ देर के लिए रहने देना चाहिए। दोनों ही आपस में बात करके अपनी चीज़ों को सुलझा लेंगे और शायद उससे उनके बीच की गलतफहमी भी दूर हो जाए। रावी ने भी सिद्धार्थ की बात में हामी भरते हुए कहा, सही कह रहे हो, हमें यहाँ से चलना चाहिए, क्योंकि जब तक हम यहाँ पर रहेंगे, तब तक शायद ये लोग ऐसे ही झगड़ते रहेंगे। और तो और ये उनका आपसी मसला है, इसमें हम सबको बीच में नहीं पड़ना चाहिए, वो खुद ही इसे सुलझा लेंगे। इसके बाद सब अपने अपने कमरे में चले गए थे। वहीं धैर्य और आध्या शांत होकर एक ही बिस्तर पर बैठे थे। काफ़ी देर तक दोनों ने एक दूसरे से कोई बात नहीं की थी। जब बहुत समय तक दोनों एक दूसरे से नहीं बोले तो धैर्य ने आध्या से कहा, मुझे माफ़ कर देना आध्या कि मैंने तुम्हें और मोक्ष को दूर करने के लिए हमेशा हर तरह का प्रयास किया, लेकिन मेरी एक बात का तुम्हें यकीन ज़रूर करना होगा कि जैसा तुम्हें लगता है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इतना कहने के बाद धैर्य आध्या की ओर मुड़ा और आध्या भी धैर्य की तरफ़ मुड़ी और दोनों एक दूसरे को कुछ देर तक देखने लगे। धैर्य की आँखों में वो विश्वास साफ़ झलक रहा था जो वो आध्या को दिलाना चाह रहा था। आध्या कुछ देर तक धैर्य की तरफ़ देखती रही और फिर उसने धैर्य को ज़ोर से गले लगा लिया। आध्या धैर्य के सीने से लिपट गई और रोते हुए बोली, फिर फिर आखिर किसने मोक्ष के साथ ऐसा किया है? मोक्ष की किससे दुश्मनी हो सकती है जो उसके साथ इस तरह से कर सकता है? मोक्ष के साथ जो भी हुआ वो गलत है धैर्य। आज आध्या ने खुद ही धैर्य को खूब ज़ोर से सीने से लगाया हुआ था। धैर्य के लिए आज काफ़ी बड़ा दिन था। वो इसी दिन के इंतज़ार में था और जैसा वो चाहता था आज वैसा हुआ था। आध्या ने खुद ही धैर्य को गले से लगाया। धैर्य ने भी आध्या की पीठ पर धीरे से हाथ फेरना शुरू किया और धीरे धीरे वो उसकी पीठ को सहला रहा था। धैर्य आध्या को अपने हाथों की छुअन महसूस कराने लगा। वो आध्या को एहसास कराना चाहता था कि वो आध्या की कितनी केयर करता था। कुछ देर तक दोनों एक दूसरे से लिपटे रहे और फिर धैर्य ने आध्या के चेहरे की तरफ़ देखा और उसके फोरहेड पर किस किया। आध्या ने धैर्य के किसका जब कोई जवाब नहीं दिया तो धैर्य ने अपने हाथ को आध्या की गर्दन पर रखा और उसकी गर्दन पर उंगलियाँ फेरने लगा और फिर उसकी गर्दन पर अपनी गर्म हथेली रखकर उसने आध्या के होठों पर अपने होठ रख दिए थे। जैसे ही धैर्य ने आध्या के होठों पर अपने होठ रखे तो वो थोड़ा सा सहम गई थी। उसने अपनी बंद आँखों को हल्का सा खोला और फिर से अपनी आँख बंद कर ली।
धैर्य ने फिर से आध्या के होठों पर किस किया और थोड़ी ही देर बाद जब उसने देखा कि आध्या उसे मना नहीं कर रही थी तो धैर्य आध्या के लिप्स पर स्मूच करने लगा। धीरे धीरे धैर्य स्मूच करता जा रहा था और कुछ देर बाद आध्या भी धैर्य का साथ दे रही थी। दोनों ही एक दूसरे को किस कर रहे थे। धैर्य कभी आध्या के गालों को तो कभी उसके होठों को किस कर रहा था और किस करते करते दोनों ही उसी बिस्तर पर लेट गए थे। लेकिन काफ़ी देर तक दोनों एक दूसरे को किस करते जा रहे थे और एक दूसरे को अपनी बाहों में लिए हुए थे। आज आध्या धैर्य का साथ दे रही थी और कुछ ही देर में आध्या धैर्य को लव बाइट्स भी देने लगी। धैर्य ने आध्या को किस करते हुए कहा, मैंने कुछ भी गलत नहीं किया है। मैं तो तुम्हारे लिए कुछ गलत सोच भी नहीं सकता हूँ। मैंने वही किया है जो तुम्हारे लिए सही था। तुम भले ही मेरी बात न मानो, पर मोक्ष तुम्हारे साथ सिर्फ़ अपने फ़ायदे के लिए था। आध्या ने धैर्य को स्मूच करते हुए उसकी गर्दन को और तेज़ी से पकड़ते हुए कहा, इस समय हम ये बात ना करें तो बेहतर ही है। मैं सिर्फ़ इस पल को जीना चाहती हूँ। बस इतना कहने के बाद आध्या धैर्य को और भी ज़ोर से किस करने लगी और धैर्य भी आध्या के पूरे शरीर को धीरे धीरे छूता रहा। धैर्य और आध्या बहुत आगे बढ़ गए थे और एक दूसरे से वाइल्ड होकर प्यार कर रहे थे। आध्या ने धैर्य से कहा, इस वक्त कुछ भी न बोलना ही सही है धैर्य, ये लम्हे अक्सर नहीं आते हैं, बेशकीमती हैं ये लम्हे और ये जब अपनी पूरी ताकत के साथ आते हैं तो हमें इनका अपनी खुली बाहों से स्वागत करना चाहिए। अगर हमने अब इन्हें रोका तो शायद ये लम्हे वापस आने में कई दिन लगा देंगे। धैर्य और आध्या ने काफ़ी देर तक प्यार किया था, लेकिन फिर अचानक धैर्य आध्या से दूर हो गया था। अचानक से उसने आध्या के शरीर से खुद को दूर कर लिया था। आध्या ने धैर्य से कहा, क्या हुआ धैर्य? तुम अचानक से मुझसे दूर क्यों हो गए? क्या मैं तुम्हें वो नहीं दे सकती हूँ जो एक औरत अपने पति को खुश करने के लिए कोशिश करती है? धैर्य ने आध्या की बात का जवाब देते हुए कहा, ऐसा नहीं है आध्या, लेकिन अभी भी हमारे बीच बहुत सी गलतफहमियाँ हैं जो हम दोनों के बीच में हैं और जब तक ये गलतफहमियाँ हमारे बीच रहेंगी, मुझे नहीं लगता है हम जो कर रहे हैं उसमें हमें सुकून भी मिलेगा। धैर्य की बात सुनकर आध्या भी बिस्तर से उठ गई थी और उसे भी मोक्ष की याद आ गई थी। मोक्ष को याद करके एक बार फिर आध्या का गुस्सा धैर्य के लिए बढ़ गया था और उसकी आँखों में आँसू थे। किसी भी कीमत पर आध्या धैर्य को सही मानने को तैयार नहीं थी। इसके बाद आध्या और धैर्य को परिवार के लोगों ने बाहर बुलाया और शादी की तैयारियाँ होने लगी। धैर्य को वैसे भी धूमधाम से शादी करनी पसंद नहीं थी और आज तो बिल्कुल भी धूमधाम ज़रूरी नहीं था। आध्या भी अपने आंसुओं को पहुंचकर और थोड़ा सा मेकअप करके सबके सामने आ गई। धैर्य भी अपने शादी के कपड़े में तैयार था। घर के बाकी के लोग तो खुश थे, लेकिन आध्या और धैर्य अभी भी एक दूसरे से बात नहीं कर रहे थे। रात बहुत हो चुकी थी, इसीलिए सभी फ़ंक्शन बहुत जल्दी होने थे। जल्दी जल्दी दोनों ने एक दूसरे को माला पहना दी और फिर पंडित ने फेरों के लिए बुलाया। वरमाला पहनाते समय दोनों ने एक दूसरे से नज़रें भी नहीं मिलाई थी। पंडित जी ने मंत्र पढ़ा और फेरे लेने के लिए कहा। हर कोई जानता था कि भले ही ये फेरे लिए जा रहे थे, लेकिन ये प्यार का बंधन नहीं था, बल्कि ज़बरदस्ती और मजबूरी का बंधन था। किसी तरह से शादी की रस्म पूरी की जा रही थी, लेकिन इस रस्म में बिल्कुल भी खुशी नहीं थी। सब बस किसी तरह से फॉर्मेलिटी के लिए किया जा रहा था।
उसके बाद धैर्य और आध्या अपने कमरे में चले गए और धैर्य ने आध्या से कहा, रात बहुत हो गई और अब हमें सो जाना चाहिए। आध्या ने भी धैर्य से अनमने मन से कहा, गुड नाइट। गुड नाइट कहने के बाद आध्या जैसे ही धैर्य के बिस्तर पर सोने लगी, धैर्य ने आध्या को रोकते हुए कहा, आध्या, मुझे किसी के भी साथ बिस्तर पर सोना पसंद नहीं है। क्या तुम? आध्या धैर्य का इशारा समझ गई थी। आध्या ने धैर्य की तरफ़ मुँह बनाते हुए कहा तो तुम चाहते हो कि मैं ज़मीन पर सो जाऊँ? धैर्य ने आध्या की बात का कोई जवाब नहीं दिया, बस एक टक उसे देख रहा था। वहीं आध्या ने अपना पिलो उठाया और ज़मीन में जाकर सोने लगी। ज़मीन पर लेटे हुए आध्या ने कहा, अगर तुम मेरे साथ सो नहीं सकते हो तो हम जो भी थोड़ी देर पहले कर रहे थे, वो क्या था? धैर्य अभी भी आध्या की बात का जवाब नहीं दे रहा था और सोने का नाटक करने लगा। आध्या ने भी अपनी आँखें बंद की, लेकिन उसकी आँखों से आँसू गिर रहे थे, जो धैर्य के लिए नहीं, बल्कि मोक्ष के लिए थे। धैर्य ने आँखें बंद की और मन में कहा, आध्या, तुम नहीं जानती हो मैंने क्यों तुम्हें ज़मीन पर सोने को कहा है। तुम अभी भी मुझे उस तरह से अपना नहीं मानती हो। अभी भी तुम्हारे मन में मोक्ष के लेकर लगाव है। आज तो मैंने अपने सामने देख लिया और मैं तब तक तुम्हारे साथ नहीं सो सकता जब तक तुम हमेशा के लिए मोक्ष को अपने दिल से नहीं निकाल देती हो। रात में धैर्य और आध्या दोनों ही सो गए थे। अगली सुबह परिवार के सभी सदस्य उठ गए थे और हर कोई धैर्य और आध्या के आने का इंतज़ार कर रहा था। सिद्धार्थ ने परेशान होते हुए अहाना से कहा, क्या उन दोनों के बीच सब कुछ ठीक हो गया होगा? कहीं आध्या ने फिर से कोई हंगामा तो नहीं किया होगा? मन बहुत घबरा रहा है मेरा। अहाना ने सिद्धार्थ को समझाते हुए कहा, हमारी बेटी इतनी भी कमज़ोर और बेवकूफ़ नहीं है जो सही और गलत में फ़र्क ना कर पाए। उसने ज़रूर सच से सामना कर लिया होगा। उसे भी पता है सच क्या है और झूठ क्या है। आप चिंता मत करिए, उन दोनों के बीच अब सब कुछ सही ही होगा। इतने में ही वहाँ पर रावी आ गई और बोली, उन दोनों को हमें उनके हाल पर ही छोड़ देना चाहिए। मुझे लगता है वो दोनों खुद से ही सब कुछ संभाल लेंगे। अगर हमने उनके रिश्तों में आगे बढ़कर सब कुछ ठीक करने की कोशिश की तो कहीं ऐसा ना हो कि सब कुछ ठीक करने की जगह हम कुछ गलत कर बैठे। सिद्धार्थ और अहाना रावी के आने से थोड़ा सा अनकंफर्टेबल हो गए। अहाना ने रावी से कहा, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है कि हम उन दोनों के रिश्तों में घुसना चाहते हैं। बस बात यह है कि हम चाहते हैं उन दोनों के बीच जो भी है वो सही हो जाए। रावी ने अहाना के कंधे पर हाथ रखते हुए कहा, आज तो आध्या की पहली रसोई है इस घर में। अब हमें उसकी तैयारी करनी चाहिए। मैं तो इंतज़ार कर रही हूँ कब हमें आध्या के हाथ से पहली बार कुछ खाने को मिलेगा। और ये आध्या और धैर्य है कि अब तक नीचे ही नहीं आए हैं? सभी लोग नीचे धैर्य के आने का इंतज़ार कर रहे थे। कुछ देर बाद धैर्य जल्दी जल्दी से नीचे उतरता हुआ आया और खाने के लिए टेबल पर बैठ गया। वो बोला, आप सब लोग एक साथ यूँ बैठे हुए हैं और क्या अभी तक नाश्ता तैयार नहीं हुआ है? धैर्य के बिहेवियर से सब समझ गए थे कि अभी भी धैर्य और आध्या के बीच कुछ भी सही नहीं था। धैर्य के गुस्से को देखते हुए रावी धैर्य के पास आई और बोली, धैर्य, आज तो आध्या की पहली रसोई है। रस्म के हिसाब से तो वो ही आज की रसोई में खाना बनाएगी। तो जब तक आध्या कुछ तैयार नहीं करती है, तब तक नाश्ता कैसे बन सकता है?
धैर्य ने मेज पर हाथ पटकते हुए कहा तो मुझे नाश्ते के लिए भी इंतजार करना होगा, और एक बात मैं आपको बता दूं, मैं आध्या के हाथ का खाना नहीं खाना चाहता हूँ। ये बात सुनकर सिद्धार्थ और अहाना चौंक गए। सिद्धार्थ और अहाना ने धैर्य के पास आकर कहा, धैर्य, जो भी हुआ है उसे भूल जाओ, आखिर आध्या तुम्हारी पत्नी है, अगर तुम दोनों साथ में खुश नहीं रहोगे तो फिर इस रिश्ते के मायने क्या है? धैर्य ने अहाना से कहा, सच तो आपको भी पता है, फिर मेरे और आध्या के बीच के किस रिश्ते की बात आप लोग कर रहे हैं? आध्या के मन में जो भी है वो मेरे लिए नहीं बल्कि किसी और के लिए है। सिद्धार्थ ने धैर्य को समझाते हुए कहा, बेटा आध्या ऐसी नहीं है, तुम्हें उसे लेकर जो भी गलतफहमी है वो तुम एक दूसरे से बात करके दूर कर सकते हो। इतने में आध्या किचन से सभी के लिए कुछ मीठा बनाकर ट्रे में सजाकर ला रही थी और रावी ने धैर्य से कहा, लो तुम्हारी भूख को मिटाने के लिए आध्या ने स्वादिष्ट खीर बनाई है, चलो हम सब मिलकर एंजॉय करते हैं। जैसे ही आध्या ने खीर की ट्रे को लाकर धैर्य के सामने रखा, धैर्य की आंखें लाल हो गई और गुस्सा करते हुए बोला, कहीं ये खीर खिलाकर तुम मुझसे बदला लेना तो नहीं चाहती? आखिर वो तुम्हारा सबसे करीबी। धैर्य ने अपनी बात पूरी नहीं की और रुक गया। आध्या ने धैर्य से कहा, तुम जो भी कहना चाहते हो साफ साफ कहो, और मैं इतनी भी निर्दय नहीं हूँ जो किसी के साथ इस हद तक बुरा करूँ। रावी ने धैर्य से कहा, अब बहुत हो गया धैर्य, कम से कम आज के दिन तो तुम दोनों चुप हो जाओ और जो नाश्ता सामने आया है उसे एंजॉय करो। तुम दोनों इतने अच्छे मौके पर भी लड़ोगे तो फिर कैसे चलेगा? रावी अपनी बात पूरी करती कि उससे पहले ही धैर्य उठकर वहां से चला गया और तेज रफ्तार में बाहर निकल आया। उसकी मुट्ठी बंद थी और वो गुस्से में था। सिद्धार्थ, अहाना और रावी सभी ने धैर्य को रोकने की कोशिश की, लेकिन धैर्य ने किसी की भी नहीं सुनी। धैर्य ने अपनी गाड़ी निकाली और तेज रफ्तार में अपने ऑफिस की ओर निकल पड़ा। धैर्य का गुस्सा सातवें आसमान पर था। उसे मोक्ष और आध्या की एक दूसरे के प्रति इतनी नज़दीकियां परेशान कर रही थी और उसे लग रहा था कि आध्या मोक्ष को ही चाहती थी और अब मजबूरी में आकर आध्या को धैर्य के साथ रहना पड़ रहा था। धैर्य मजबूरी का कोई भी रिश्ता निभाना नहीं चाहता था। वो नहीं चाहता था कि आध्या उसके साथ मजबूरी में रहे। वो उसी को अपना सकता था जो पूरी तरह से धैर्य की हो। तेज रफ्तार में गाड़ी चलाते हुए जब धैर्य जा रहा था तभी अचानक से धैर्य की गाड़ी के सामने सड़क पर एक छोटी सी बच्ची आ गई। धैर्य गहरी सोच में था, लेकिन जैसे ही उसने उस बच्ची को देखा उसने जोर से ब्रेक मारकर उस बच्ची को बचा लिया और गाड़ी में बैठे हुए धैर्य ने कहा, आज तो बच गया, नहीं जो इल्ज़ाम मेरे ऊपर लग रहे हैं वो आज सच हो जाते, मेरे हाथों किसी की जान चली जाती। अब गाड़ी चलाते हुए धैर्य के हाथ कांप रहे थे। पिछले कई सालों में कभी भी ऐसा नहीं हुआ था जब कोई उसकी गाड़ी के सामने इस प्रकार आया हो और एक्सीडेंट होते होते बचा हो। किसी तरह से धैर्य सब कुछ सोचते हुए ऑफिस पहुंच गया था, लेकिन जैसे ही वो ऑफिस पहुंचता है उसने वॉचमैन को डांटते हुए कहा, ये यहाँ इतनी भीड़ क्यों जमा हो रखी है? क्या तुम्हें नहीं पता है कि मुझे इस तरह से भीड़ लगना और ऑफिस में शोर होना बिल्कुल भी पसंद नहीं है? वॉचमैन तुरंत उन लोगों को हटाने के लिए जाने लगा, तभी धैर्य ने कहा, बोलता नहीं हूँ इसीलिए तुम्हें कामचोरी छड़ी हुई है। एक बात कान खोल कर सुन लो, अगर आगे से मुझे बिल्कुल भी ऐसा लगा कि तुम काम सही से नहीं कर रहे हो तो तुम इस ऑफिस में कदम मत रखना।
धैर्य का वॉचमैन से इस तरह से बात करना सभी के लिए चौंकाने वाला था। आज पहली बार धैर्य ने इस तरह से किसी पर गुस्सा किया था। वहीं जैसे ही धैर्य ऑफ़िस में एंटर करने लगा और अपने कैबिन की ओर जा रहा था, तभी उसने किसी के टेबल पर फाइलों को बिखरे हुए देखा और चिल्लाने लगा, तुम लोग जहाँ बैठते हो, उसे भी साफ़ नहीं रख सकते। ये फाइलें जो हमारी सबसे बड़ी ज़रूरत और कॉन्फिडेंशियल हो सकती हैं, तुम सबको उसी की कोई फ़िक्र नहीं है। धैर्य जैसे जैसे आगे बढ़ रहा था और अपने कैबिन में जा रहा था, उसका सभी पर गुस्सा बढ़ रहा था। किसी को इस बात का अंदाज़ा भी नहीं था कि आखिर धैर्य किस लिए गुस्सा था। ऑफ़िस में सब शांत थे, वहीं आश्चर्य में भी थे कि आखिर धैर्य का स्वभाव अचानक इतना बदल सा क्यों गया था। धैर्य अपने कैबिन में चेयर पर बैठा और उसने सामने रखी आध्या की फ़ोटो उठाकर अपनी मेज की ड्रॉर में रख दी। उधर रावी ने आध्या को समझाते हुए कहा, तुम धैर्य को लेकर इतना मत सोचो, वो बहुत जल्दी उदास और बहुत जल्दी खुश हो जाता है। तुम बस अपनी तरफ़ से सब कुछ ठीक करती जाओ, वो भी धीरे धीरे सब कुछ समझ जाएगा। आध्या सभी को नाश्ता करा रही थी और हर कोई उसे नए नए और तरह तरह के गिफ्ट दे रहा था। हर कोई आध्या से प्यार कर रहा था, लेकिन आध्या के मन में अभी भी कुछ और ही चल रहा था। वो सबके सामने खुश तो थी, लेकिन उसका मन कहीं और था। उधर धैर्य, जो काफ़ी समय से सोच रहा था, वो अपनी कुर्सी से उठा और बोला, मुझे ज़रूर अब कुछ ऐसा करना होगा जो इस पूरे मैटर को ही ख़त्म कर दे। मैं ऐसे चुप नहीं रह सकता, मुझे बड़ा कदम लेना ही होगा। आखिर धैर्य कौन सा बड़ा कदम लेने वाला है और आध्या के मन में ऐसा क्या चल रहा है? ऋषि देहरादून के लिए निकल चुका था। उसे आज एक बड़ी मीटिंग में शामिल होना था, इसीलिए वो काफ़ी व्यस्त था। लगातार वो अपने लैपटॉप में काम कर रहा था और फ़ोन पर भी उसकी बातचीत चल रही थी। ऋषि की ये एक बहुत बड़ी मीटिंग थी और इस मीटिंग के बाद ऋषि को बहुत बड़ा फ़ायदा हो सकता था। ऋषि मन ही मन बहुत खुश भी था क्योंकि उसने कभी सोचा भी नहीं था कि इतना बड़ा प्रोजेक्ट उसके हाथ लगने वाला था और वो इस मकसद को अंजाम देगा। ऋषि ने मन ही मन कहा, अगर आज ये प्रोजेक्ट हाथ आ जाता है तो सब कुछ सही हो जाएगा। इसी दिन का तो इंतज़ार था, इतनी बड़ी डील। ऋषि की खुशी का ठिकाना नहीं था और वो जल्द से जल्द देहरादून पहुँचना चाहता था। उसे इसी मीटिंग के लिए बहुत सारा काम भी निपटाना था और इसीलिए वो जल्दी जल्दी काम को भी निपटा रहा था। उधर वीरा इस मीटिंग को लेकर काफ़ी चिंता में थी। उसने अपने ऑफ़िस के एक आदमी से कहा, क्या मीटिंग की पूरी तैयारियाँ हो चुकी हैं? देखो, मीटिंग में कुछ भी गलत नहीं होना चाहिए और जो भी पार्टी से हम मीटिंग करने वाले हैं उसके बारे में भी तुम्हें सब कुछ जानना होगा। तुम्हें पता है, मैं कभी भी किसी ऐसे गैर के साथ मीटिंग नहीं करती हूँ। उस आदमी ने वीरा से कहा, ये कोई ऐरा गैरा नहीं है, बल्कि कोई ऐसा है जिसके साथ मीटिंग होने पर हम और भी मज़बूत हो जाएँगे और मेरा विश्वास करिए, इस मीटिंग से हमारा फ़ायदा ही होगा। और रही बात जांचने की, तो वो भी पूरी तरह से कर ली गई है। ऋषि ठीक समय पर मीटिंग के लिए पहुँच गया था और मीटिंग के लिए काफ़ी उत्साहित भी था। इससे पहले ऋषि को इतना उत्साहित कभी भी किसी ने नहीं देखा था। ऋषि और वीरा एक ही मीटिंग में शामिल होने वाले थे। ऋषि कॉन्फ्रेंस हॉल में बैठा दूसरी पार्टी का इंतजार कर रहा था, लेकिन उसे पता नहीं था कि जिससे वो मीटिंग करने के लिए आया था वो उसकी एक्स गर्लफ्रेंड वीरा थी। तभी दरवाज़ा खुला और एक लड़की कॉन्फ्रेंस हॉल में घुसी। ऋषि ने जैसे ही उस लड़की को देखा वो चौंक गया। वीरा की भी नज़र जब ऋषि पर पड़ी तो वो भी कुछ पल के लिए चौंक गई और बोली, तुम यहाँ? ऋषि कुछ देर तो वीरा को देखता रहा और कुछ नहीं बोला और फिर थोड़ी देर बाद ऋषि ने कहा, वीरा, तुम यहाँ कैसे और किस हाल में हो तुम? सब कुछ ठीक है ना? भले ही वीरा इतने सालों बाद ऋषि को अचानक देखकर खुश थी, लेकिन उसे ऋषि के द्वारा दिए गए जख्म भी याद थे। वीरा अब तक भूली नहीं थी कि कैसे ऋषि ने उसे अचानक बिना सही कारण बताए छोड़ दिया था। वीरा ने रूड बिहेव करते हुए ऋषि से कहा, मैं इस कंपनी की मालिक हूँ, जहाँ तुम अपने काम के लिए आए हो और यहाँ हम दोनों पर्सनल रिश्ते और पुरानी बातों को भूल जाए वही बेहतर रहेगा। ऋषि ने पहले तो कुछ नहीं कहा और फिर कुछ सोचते हुए बोला, वीरा, रिश्ते की यादें हम कितना भी चाह लें, कभी ख़त्म नहीं होती हैं। हम इतने समय बाद मिल रहे हैं, कम से कम आज तो तुम हमारे बीच जो रिश्ता था उसका ख्याल रखो। वीरा ने गुस्से में कहा, हमारे बीच जो भी था वो आज से नौ साल पहले ही खत्म हो गया था। अब उस रिश्ते को हमारे मीटिंग के बीच में लाने का कोई मतलब ही नहीं है। इसीलिए कह रही हूँ कि तुम प्रोफेशनल और पर्सनल रिश्ते को अलग रखो तो बेहतर होगा। वीरा का गुस्सा देख ऋषि वीरा के पास गया और उसके गालों को पकड़कर बोला, तुम्हें अभी सच का पता भी नहीं है, लेकिन मैं जानता हूँ जिस दिन तुम सच जानोगी शायद उस दिन मुझे लेकर तुम्हारी सोच बदल जाएगी। लेकिन तुम भी ये याद रखो, मैं भी उस रिश्ते को अब तक भूला नहीं हूँ और ना उस रिश्ते के बीच की यादों को भूला हूँ। ऋषि को इतना कहकर वीरा की ओर हल्का सा बढ़ना चाहा, लेकिन वो रुक गया। ऋषि वीरा को किस करना चाहता था और वीरा को बताना भी चाहता था कि वो उसे कितना प्यार करता था, लेकिन फिर ऋषि दो कदम पीछे हटने लगा। लेकिन अचानक से फिर वो वीरा के पास गया और ऋषि ने वीरा के होठों पर अपने होठ रख दिए। वीरा ने ऋषि को दूर करते हुए कहा, ये क्या कर रहे हो ऋषि? तुम इस तरह से नहीं कर सकते, ये गलत है। ऋषि ने वीरा से कहा, हम दोनों के बीच कुछ भी गलत नहीं है। हम आज कितने दिन बाद मिले हैं और क्या हम अपने प्यार का इजहार भी एक दूसरे से नहीं कर सकते हैं? आखिर आज भी हमारे दिल में वो पल जिंदा है जो हमने कभी साथ में जिए थे। ऋषि की बातों पर वीरा चुप थी और उसके करीब आकर खड़ी हो गई थी। ऋषि पुराने दिन को याद करते हुए बोला, क्या तुम्हें याद है वीरा, वो दिन जब जोरों की बारिश हो रही थी और मुझे बारिश में निकलना बिल्कुल भी पसंद नहीं था, लेकिन मैं तुम्हारी जिद के कारण बाहर निकला था। वीरा ने मुंह बनाते हुए कहा, हाँ, उस दिन कुछ देर की बारिश में ही भीगने के बाद तुमने कितना गुस्सा किया था वो भी मुझे याद है। तुमने पूरा गुस्सा मुझ पर निकाल दिया था और पूरी बारिश के मज़े को बेकार कर दिया था। उस दिन के बाद मैंने तो यही सोचा था कि मैं कभी भी तुम्हारे साथ बारिश में कहीं भी नहीं जाऊंगी। ऋषि ने याद करते हुए कहा, लेकिन उस दिन तुम भीगे हुए कपड़ों में बहुत खूबसूरत लग रही थी। बारिश की बूंदें जैसे जैसे तुम्हारे शरीर और चेहरे को छूकर जा रही थी, मेरा मन बीच सड़क पर तुम्हें किस करने को कर रहा था। मैं मन ही मन उस दिन तुम्हारे शरीर से लिपटकर तुम्हारे प्यार में भीग जाना चाहता था, लेकिन वो बारिश। वीरा और ऋषि बात करते हुए रोमांटिक होते जा रहे थे। उनके बीच रोमांस बढ़ रहा था। वो जैसे ही अपनी यादों को याद कर रहे थे, वो उसी पल में खोते जा रहे थे। वीरा और ऋषि ने एक दूसरे का हाथ पकड़ रखा था और वीरा ने कहा, उस दिन बारिश में भीग कर मैं ठंड के कारण कांप रही थी। मैं भी तुमसे दूर नहीं जाना चाहती थी, लेकिन तुम्हारे गुस्से ने मुझे रोक रखा था। इतना कहने के बाद वीरा ने ऋषि के चेहरे की ओर देखा और ऋषि ने भी वीरा की तरफ देखा। दोनों एक दूसरे से नज़र से नज़र मिला रहे थे और तभी वीरा ने ऋषि को जोर से अपनी ओर खींच लिया। ऋषि ने भी वीरा को अपनी बाहों में भर लिया और दोनों ने ही एक दूसरे को डीपली किस करना शुरू कर दिया। दोनों होठों को ऐसे स्मूच कर रहे थे जैसे आज के बाद उन्हें कभी ऐसा मौका नहीं मिलेगा। ऋषि ने वीरा के दोनों हाथों को पकड़ रखा था। वीरा ने ऋषि से अपने हाथ छुड़ाए और उसके शरीर पर अपनी उंगली फेरते हुए उसके गालों को अपने हाथों से सहलाने लगी।
दोनों ही प्यार में मशगूल थे। इतने में किसी ने दरवाजे पर खटखटाया। वीरा ने तुरंत ऋषि से दूर होते हुए कहा, अंदर आ जाओ। इतना कहने के बाद वीरा खुद को ठीक करने लगी और ऋषि भी थोड़ा सा दूर जाकर खड़ा हो गया। ऑफ़िस के पियून ने एक कॉफ़ी का कप लाकर वीरा के पास रखा और एक कॉफ़ी का कप ऋषि के पास रखा। लेकिन जैसे ही ऋषि उस कप को उठाकर कॉफ़ी पीने ही वाला था, तभी कॉफ़ी ऋषि की शर्ट पर गिर गई। वीरा तुरंत ऋषि के पास आई और देखते हुए बोली, ये क्या कर लिया तुमने? पूरी शर्ट गंदी कर ली। तुम्हें आज भी कुछ भी ढंग से करना नहीं आता है। इतना कहकर वो ऋषि की शर्ट साफ़ कर रही थी और ऋषि उसे देखकर मुस्कुराते हुए उसे अपनी ओर खींच रहा था। वीरा ने ऋषि से कहा, हम जिस काम के लिए यहाँ आए हैं, हमें वो करना चाहिए। उसके बाद ऋषि और वीरा ने काफ़ी देर तक काम के बारे में बात करने लगे। उधर शॉपिंग मॉल में प्रतिज्ञा अपने बेटे के साथ आई हुई थी। प्रतिज्ञा सभी कपल्स को एक साथ देखकर अपने दिनों को याद कर रही थी। आज उसके साथ उसका पार्टनर हर्ष नहीं था, लेकिन उसके पास उसका बेटा ज़रूर था, जो प्रतिज्ञा की मुस्कुराहट का कारण था। प्रतिज्ञा ने अपने बेटे को बच्चों वाली ट्रेन पर बिठाया और उससे बोली, आज मेरा बेटा ट्रेन में बैठेगा और ट्रेन में बैठकर घूमने के लिए जाएगा। प्रतिज्ञा का बेटा ट्रेन में बैठकर काफ़ी खुश था और प्रतिज्ञा उसे देखकर खुश थी और तभी उसने मन में सोचते हुए कहा, काश आज इस खुशी में तुम भी शामिल होते। हम एक साथ होते तो शायद तुम भी देख पाते। कैसे आज हमारा बेटा हंस रहा है। वो इस गाड़ी पर बैठकर कितना खुश है। तभी वहाँ पर ऋषि सत्यराज आए और उन्होंने प्रतिज्ञा से कहा, मैं उसे मॉल घुमा रहा हूँ। तब तक तुम अपने लिए जो शॉपिंग करना चाहती हो कर लो। प्रतिज्ञा ने ऋषि सत्यराज से कहा, जी पापा, मुझे अपने लिए और इसके लिए कुछ ड्रेसेस खरीदनी है। आप इसका ख्याल रखिए, तब तक मैं कुछ शॉपिंग कर लूँ। प्रतिज्ञा अपने पिता के पास अपने बेटे को छोड़कर शॉपिंग कर रही थी। वो शॉपिंग में बिज़ी थी कि तभी उसे एक शर्ट दिखी और प्रतिज्ञा ने मन ही मन कहा, आज अगर तुम होते तो मैं तुम्हारे लिए ये शर्ट ज़रूर खरीदती। तुम पर ये शर्ट बहुत ज़्यादा अच्छी लगती हर्ष। प्रतिज्ञा हर्ष के बारे में सोच रही थी और उसके आँखों से आँसू भी गिर रहे थे। उधर मॉल में हर्ष की भी एंट्री हो गई थी। हर्ष मॉल में किसी से मिलने के लिए आया था और उसने मॉल में एंट्री करते हुए फ़ोन कॉल पर कहा, क्या तुम अभी तक पहुँचे नहीं हो? अगर तुम देर लगाओगे तो फिर मैं तुम पर कैसे विश्वास कर सकता हूँ? हमें उस काम को अंजाम तक पहुंचाना है, लेकिन शायद तुमने मेरे मकसद को मज़ाक में लिया है। हर्ष ने इतना कहकर कॉल कट कर दिया और मॉल के अंदर घुसने लगा। उधर प्रतिज्ञा को भी शॉप में कुछ पसंद नहीं आया और वो भी शॉप से बाहर आ गई। प्रतिज्ञा मॉल की शॉप्स को देखते हुए आगे बढ़ रही थी और हर्ष अपने मोबाइल में किसी को मैसेज करते हुए आगे बढ़ रहा था। दोनों एक दूसरे की तरफ़ बढ़ते चले आ रहे थे, लेकिन दोनों की नज़रें आमने सामने नहीं थी। अचानक दोनों आकर एक दूसरे से भिड़ गए और प्रतिज्ञा ने कहा, हर्ष, तुम यहाँ? हर्ष ने भी चौंकते हुए कहा, प्रतिज्ञा, तुम यहाँ क्या कर रही हो? प्रतिज्ञा ने मन में कहा, मैं तो हमारे बेटे को घुमाने के लिए और शॉपिंग के लिए यहाँ आई थी। प्रतिज्ञा के बेटे को लेकर मॉल से बाहर निकल गए थे। प्रतिज्ञा ने बात बदलते हुए कहा, कुछ नहीं, मैं तो बस कुछ खरीदने यहाँ आई थी। प्रतिज्ञा और हर्ष एक दूसरे के पास खड़े थे और दोनों ही एक दूसरे को देखकर अजीब सा महसूस कर रहे थे। दोनों की आँखें भर आई थी और वो दोनों बस एक दूसरे को देखते जा रहे थे। उधर ऋषि और वीरा की मीटिंग खत्म हो चुकी थी। ऋषि ने वीरा से कहा यह बहुत बड़ा काम है और अगर ये सक्सेस हो जाता है तो इसमें हम सबका फ़ायदा है। मैंने अपना इसमें फुल फोकस लगाया है। अब अगर इसमें कुछ गड़बड़ हुई तो वो अच्छा नहीं होगा। वीरा ने ऋषि से कहा, तुम चिंता मत करो, ये ज़रूर सक्सेस होगा और जो तुम चाहते हो वैसा ही होगा। लेकिन एक बार सोच लो, क्या तुम जो करने जा रहे हो वो सही है? इसका अंजाम भी तुम्हें पता है। ये खतरनाक भी हो सकता है और हो सकता है जहाँ तुम्हें इसमें फ़ायदा दिख रहा है, वहीं इसके कारण तुम्हारा बहुत बड़ा नुकसान भी हो जाए।
ऋषि ने वीरा से कहा, नुकसान और फ़ायदे के बारे में मैं तुमसे बेहतर तरीके से जानता हूँ। तुम बस इसे सक्सेस करने में मेरी मदद करो और तुमसे मैंने जैसा भी कहा है वैसा करो। आखिर ऋषि और वीरा के बीच ऐसी क्या डील हुई थी? हर्ष मॉल में किस बड़े मकसद के लिए आया है?